तिनका तिनका था हमने सवारा, अपनी वो माटी और घर बारा। लुट रहा ये चमन अपना वतन, आँखों से अपनी लुट रहा ये चमन अपना वतन, आँखों से अपनी संकल्प बोल के हम तो निकल पड़े, हर द्वार खोल के गगन कहे Vijayi Bhav, Vijayi Bhav. गगन कहे Vijayi Bhav. है रात की सुरंग भटकी है रोशनी, है छटपटा रही रोशनी। गगन कहे Vijayi Bhav.
दो मिनट सभी अंतर्मुखी हो जाइए। अपने अपने भ्रुकुटी सिंहासन पर विराजमान हो जाए और बाबा से रुझान करने की कोशिश करें। बाबा, आज तक मेरे से जो भी गलतियाँ हुई है या हो रही है, मैं आत्मा आज उसको महसूस करूँगी और उसको सुधार भी करूँगी। कभी कभी गलतियाँ हो जाती है बाबा। आज तो एक मिस्टेक हो गई बाबा, मेरी आँखें थोड़ा धोखा दे दिया बाबा। कोई विकार की दृष्टि नहीं थी, विकार की भावना नहीं थी, लेकिन थोड़ी सी दृष्टि खराब हुई थी। एक आत्मा को मैंने थोड़ा आँख दिखा दिया, गुस्सा नहीं किया बाबा, क्रोध नहीं आया है मन में, लेकिन थोड़ी सी आँख दिखा दिया। क्या है बाबा, वो ऐसे बोला है ना, इसलिए थोड़ा आँख दिखाना पड़ा। गलती मेरी नहीं थी बाबा। मैं समर्पित हूँ, मेरा किसी से ममत्व नहीं है, निमित्त मात्र हूँ, ट्रस्टी हूँ। स्नेही संबंधी सब आपके हैं बाबा, लेकिन आज थोड़ा भाई की याद आ गई। क्या है ना बाबा, वो भाई की तबीयत ठीक नहीं थी ना, इसलिए याद आ गया। बाबा मैं इंचार्ज हूँ, इस डिपार्टमेंट को संभाल रहा हूँ, और वो छोटा होकर के मेरे को जवाब दे रहा है। थोड़े से तमीज नहीं है कैसे बात करते हैं, इसलिए थोड़ा उसको डांटा मैंने। मैंने कोई मारपीट नहीं किया है बाबा, थोड़ा सा थोड़ा बोला।
बाबा इतनी सारी सूक्ष्म गलतियाँ हैं, पता ही नहीं है। मुझे आत्मा से ये गलतियाँ हो रही है। सॉरी बाबा, आज तो मैं ये सब महसूस कर रही हूँ, ये गलतियाँ मेरे से हुई है। बाबा आपकी मदद से आज मैं प्रॉमिस करती हूँ कि ये सारे गलतियों को मैं फिर से सुधारूँगी, फिर से पुरुषार्थ करूँगी। Thank you Baba. Om Shanti. तो आज का टॉपिक है Galti Ko Mehsoos Nahi Karna। गलती क्या है, कब होती है, कैसे होती है, कौन करता है गलती? जंगल से कोई जानवर आके गलती नहीं करते हैं। जिसको भगवान ने श्रेष्ठ बना के भेजा है, जिसके अंदर दिव्य बुद्धि दिया है, उसी से ही गलती होती है। मनुष्य एक ऐसा प्राणी है, उसी से गलती होती है। गलती मना जैसे जो अयथार्थ कर्म है, जो करना चाहिए लेकिन उसका विपरीत करते हैं, तो वो गलती है। और उसको अगर महसूस करते हैं तो सुधार भी होगी, अगर महसूस ही नहीं करेंगे तो सुधारने का कोई चांस नहीं है। तो गलती जैसे कई प्रकार के हैं, सामूहिक रूप में भी कई बार गलती करते हैं, व्यक्तिगत रूप में भी करते हैं। सामूहिक रूप में बड़ी-बड़ी गलतियाँ की है जो आज तक हम महसूस भी नहीं किया है। संगठन में, पब्लिक में, इन जनरल ऐसी गलतियाँ की है, सबको पता है, लेकिन उसको हम एक्सेप्ट करके चल भी रहे हैं गलतियाँ, ये गलतियों को। और उसको सुधारने के लिए भगवान को ही आना पड़ता है, वो कोई मनुष्य नहीं सुधार सकता है, ऐसी गलतियाँ हैं। जैसे भगवान सर्वव्यापी है, तो ये एक बहुत बड़ी गलती है।
गंगा को बोल देते हैं पतित पावनी, ये भी एक बहुत बड़ी गलती है। कृष्ण को द्वापर में ले लिए, जो भी सारे कंट्रोवर्सी बातें हैं बाबा के ज्ञान में दिया है, जो लोगों को, लोग जल्दी विश्वास नहीं करते हैं, शिव शंकर एक है, ये बहुत बड़ी गलती है। गीता का भगवान को बदली कर दी है, कितनी बड़ी गलती। तो ये गलती को हम महसूस भी नहीं करते थे। मैं शरीर हूँ, जबकि आत्मा हूँ, लेकिन मैं शरीर हूँ, और आत्मा सो परमात्मा, मैं ही भगवान हूँ, मेरे अंदर ही भगवान है। तो ये जो बड़ी बड़ी गलतियां, ये कोई मनुष्य सुधार नहीं सकते, बल्कि मनुष्य जो है, हमारे जो पूर्वज है, साधु सन्यासी गुरु गोसाई जो भी है होके गए हैं, उन्होंने समाज के सामने इसको अंधविश्वास को वो फैला करके गए, गलतियों को और बढ़ावा दे के गए। और उसके बारे में कोई बोलते हैं तो बोलते हैं भगवान के विरुद्ध में बोल रहे हो, ऐसे बोलते हैं। तो इसलिए ये गलतियों को भगवान ही आके सुधारते हैं। किसने बोला कि भगवान क्या गलती नहीं करते हैं? करते हैं। भगवान से गलती होती है? सभी तो बोलेंगे ना, है ना? क्या पता होती होगी। एक जोक है, भगवान से भी गलती होती है। किसने बोला भगवान जब सृष्टि रचे हैं तो बहुत मेहनत करके रचते गए, रचते गए, रचते गए, छह दिन रच लिया, सोमवार से शनिवार तक। अब शनिवार रविवार जब आया ना तो एक रचते रचते एक झपकी मार लिए। तो एक इंसान को बना रहे थे और झपकी मार लिए, तो बनाया तो एक पुरुष शरीर, लेकिन अंदर गलती से आ गया कि स्त्रियों का गुण, स्त्रियों के एक्टिविटी, स्त्रियों के बोल, ऐसे गल, कई बार हुआ है ना, लोगों को देखते हैं। तो किसी ने ये एक जोक है, बाकी भगवान से कभी गलती हो ही नहीं सकती है। तो ये ये जो है शास्त्रों के आधार से ये गलतियां हुई है और उसी को ही भगवान आके सुधारते हैं। लेकिन कई गलतियां ऐसे है कि जो वर्तमान समय हो रहा है सामूहिक रूप में, जैसे दंगा हंगामा होना, मारपीट करना, अत्याचार करना, बलात्कार करना सामूहिक रूप में, ये इतनी बड़ी बड़ी बातें हो रही है। इसको सुधारने के लिए फिर भगवान को नहीं है, उसको सुधारने के लिए अपने खुद को बहुत मेहनत करना पड़ती है और वो एक ही व्यक्ति से नहीं होगा सुधार। संगठन में सबको, सबका इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी है। समाज के द्वारा ये हो रहा है, समाज में हो रहा है, तो ये सामूहिक गलतियां हैं। दूसरा है कि व्यक्तिगत गलतियां हैं, पर्सनल है, और वो गुप्त होता है, कई बार दिखाने में भी आता है। व्यक्तिगत गलतियां कौन है?
गुप्त रूप में विकार में जाना, ये व्यक्तिगत गलती है। कोई क्रोध करना अकेला, लेकिन उसका समाज के ऊपर असर पड़ता है। जो व्यक्तिगत गलती हम करते हैं, अगर सूक्ष्म में करते हैं, गुप्त में करते हैं, तो उसका वातावरण बनता है। अगर स्थूल में करते हैं तो समाज के ऊपर असर पड़ता है। कोई क्रोध किया तो एक क्रोध किया, मीडिया वाले आए, उसको बवाल कर दिया, वो एक सोसाइटी के ऊपर असर पड़ा, तो वो गलती का जो परिणाम जो है भुगतना पड़ रहा है। कोई भी विकार के वशीभूत होते हैं, क्रोध किया, लोभ में किए, मोह, लगाव, झुकाव में आ गए, ये व्यक्तिगत गलती है। श्रीमत का उल्लंघन करना, ये भी व्यक्तिगत गलती है। मुरली ना सुनना, ये भी गलती है। अमृत ना उठना, जो भी बात हो, गलतियों गलतियों का लिस्ट निकाले हैं तो बहुत सारी लंबी लिस्ट है। अभी हम जो 108 लिया है पॉइंट से, ये भी गलतियाँ हैं ना, हम उसको सुधारने की कोशिश कर रहे हैं, पुरुषार्थ कर रहे हैं। तो ये ये गलतियों को जब हम महसूस करते हैं तो सुधार सकते हैं। जब तक महसूस नहीं करेंगे तब तक सुधार नहीं होगी। भगवान ने, भगवान को अब बोलते हैं उन्होंने गलती किया। दुनिया वाले जो अभी बताया ना कि दुनिया वाले बोलते हैं भगवान भी गलती करता है, कई बार वो सही बोलते हैं, क्योंकि साकार मुरली में एक बार बाबा ने बोला था, अब एक तो मुरली में भी है। बाबा कहते हैं कि जो बच्चे, अब कोई अगर सामने वीआईपी है या कोई साधु संन्यासी महारथी ऐसा है, उनको ज्ञान सुनाना है तो वो ज्ञान अब सुना नहीं पा रहे, उनको सामना नहीं कर पा रहे, वो ज़्यादा शक्तिशाली है, तो उस समय बाबा को काम कराना है तो वो क्या करते हैं ना, उसके अंदर प्रवेश करके ज्ञान सुना के फिर निकल जाते हैं, काम करके निकल जाते हैं। अब इसको अगर हम गलत इंटरप्रेट करेंगे, पॉजिटिव में अगर लेंगे तो अच्छी बात है कि हाँ बाबा ने कराया, अगर नेगेटिव में होता है अहंकार भी आ जाता है कि ये फिर इसको बाद में बोलते हैं कि हाँ ये भगवान इसके अंदर भी है, अब वो आके काम करा के चला गया। एक वाणी में बाबा ने कहा कि पता है इस संसार को सुधारने के लिए, बच्चों को सुधारने के लिए मेरे को कितना रूप धरना पड़ता है। एक साकार मुरली में था, कितना रूप धरना। अब रूप शब्द आ गया तो भक्ति मार्ग में क्या बोल दिए, कच्छ अवतार, मत्स्य अवतार, बड़ा अवतार, क्या क्या अवतार बोल दिए। बाबा ऐसा रूप थोड़ी लेकर के आते।
तो बाबा बोलते ठीक है, अगर आप लोग ऐसे बोल रहे हो मेरे से गलती हुई है तो मेरे को ही सुधारना पड़ेगा। तो इसलिए वो संगम युग में आके फिर हम लोगों को सुधारने की कोशिश करते हैं। तो जो व्यक्तिगत, ये तो सामूहिक रूप में जो बड़ी बड़ी गलतियाँ हैं इसको सुधारने के लिए बाबा आते हैं, लेकिन जो व्यक्तिगत रूप में हम गलतियाँ करते हैं उसको सुधारना है। उसको सुधारने के लिए खुद को मेहनत करना पड़ेगा। बाप की मदद लेनी है, भगवान की मदद जरूर लेनी है, लेकिन पुरुषार्थ खुद को करना है। उसमें एक स्लोगन भी मैंने लिया है, जैसे चेक एंड चेंज। सुधारने के लिए सबसे पहले तो चाहिए चेक करना। अगर चेक, चेक ही नहीं करेंगे तो चेंज कैसे करेंगे, सुधार कैसे आएगी? तो ये चे, चेक करने के लिए हम इसमें दो बातें लिए। अगर चेक किया उसके बाद उसका परिणाम दो होगा, या तो सुधार हो या फिर ना भी हो, गारंटी नहीं है चेक करने के बाद सुधार हो जाए। तो जब अगर पुरुषार्थ करते हैं, मेहनत करते हैं सुधारने की, तो सुधार होगी, नहीं तो सुधार नहीं होगी। महसूस किया, पुरुषार्थ किया तो सुधार हुई। कई बार ऐसा होता है कि पुरुषार्थ तो बहुत किया, उसमें भी दो बातें आ जाती है, बहुत पुरुषार्थ किया, बहुत पुरुषार्थ किया तो सुधार हुई, नहीं तो कई बार ऐसा होता है कि सुधार ही नहीं हो रहा है। अब उसकी, इसके पीछे क्या कारण है? क्योंकि उस समय बहुत मेहनत करने के बाद भी महसूस कर रहे हैं ये गलती मेरे से हुई है, ये नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी सुधार नहीं कर पाते हैं। इसका कारण यह है कि हमारे अंदर वो ताकत नहीं है, वो शक्ति नहीं है, इसलिए हम सुधार नहीं कर पाते। और वो शक्ति कहाँ से मिलेगी? भगवान से। अगर हम योग में बैठ जाए, बाबा से लिंक जोड़ दे, तो वो शक्ति भी आएगी, ताकत भी मिले, फिर सुधार होगी। अब कई बार ऐसा होता है कि बाहर की दुनिया में उनको तो पता ही नहीं है भगवान कौन है, वो कैसे सुधार होंगे? जैसे कोई दारू पी रहा है, चालीस साल से दारू पी रहा है और रोज वो महसूस कर रहा है कि दारू पीना खराब है, नहीं पीना चाहिए, लेकिन फिर टाइम आ जाता है तो फिर पी लेता है। उसके अंदर वो ताकत नहीं है, गलत है वो जानता है, रोज झगड़ा भी करता है <laughs> पीने की ताकत है लेकिन सुधारने की ताकत नहीं है। तो वो उसको भी परिवर्तन करने की जो शक्ति है वो हमको देना है। तो इसलिए हम अपने अंदर, आत्मा के अंदर इतनी ताकत जमा करना है, इतनी शक्ति बाबा से लेकर के जमा करने हैं, जो हम अपना भी कल्याण करें, अपना ही सुधार करें और दूसरों को भी सकाश दे करके, शुभ भावना दे करके, शक्तियों का दान दे करके, कर्मों से, गुणों से, मनसा से, तो उनको भी सुधार करे।
तो इसलिए ये गलतियों को सुधार करने के लिए ये हमको शक्तियों की भी स्टॉक जमा करनी पड़ेगी। कई एग्जाम्पल ऐसा है, हम शास्त्र में भी है, बहुत गलतियां किए हैं, कई तो महसूस किया है और कई तो महसूस नहीं भी किया है। शास्त्रों में है, इतिहास में है और वर्तमान समय में भी है। जैसे कुछ एग्जाम्पल देता हूँ, महाभारत में लीजिए, द्रौपदी की एक मिस्टेक के कारण महाभारत खड़ा हो गया। क्या मिस्टेक किया था? एक शब्द बोल, गलत बोल के कारण भाई भाई के बीच में युद्ध छिड़ गया। दुर्योधन, दुर्योधन तो गलतियों का सागर है, अहंकार के कारण एक के बाद एक गलती कर बैठा और परिणाम क्या हुआ, उसको हारना ही पड़ा। आ-, आखिर चांस भी उसको मिला था बचने के लिए, तो भी उसने गलती किया। क्या आखिर चांस था? माँ जो गांधारी ने इतना तपस्या किया, सारे तपस्या का फल उसको दे दिया बेटा को कि ये कम से कम बच जाए, कि बेटा तुम अशरीरी बन के, आत्मे के रूप में नहीं, शरीर के रूप में, बिना वस्त्र के आओ। अब उसमें क्या गलती उसने किया? चाल चलाया। अब इसमें वो गलती ये किया कि ये पर बुद्धि में आ गया, उसका अपना बुद्धि तो है ही नहीं, हमेशा पर बुद्धि में चलता है, तो पर बुद्धि में आ गया। हालांकि वो तो कल्याणकारी था, तो जिसके कारण उसको मृत्यु का सामना करना पड़ा, जो भीम ने उसको मारा। कर्ण ने भी एक गलती किए थे, दानवीर कर्ण कहा जाता है, लेकिन उसने क्या गलती किया, उसका नमक खाया, इसलिए वो अधर्म का साथ दिया। भीष्म ने भी यही किया, अधर्म का साथ दिया, इसलिए उसको हार का स्वीकार, हार स्वीकार करना पड़ा। रामायण में छोटे छोटे एग्जाम्पल है। रामायण में मंथरा की एक मिस्टेक के कारण रातों रात सारा पलट गया। शाम तक तो सही था, लेकिन रात को डिनर के बाद सब बदल गया। <laughs> रात को भोजन नहीं करना चाहिए ताकि बुद्धि स्वच्छ स्वच्छ शुद्ध हो जाए। अब सीता ने भी एक गलती की जिसके कारण रावण की प्रवेशता हो गई। सीता ने क्या गलती की? मृग तृष्णा, वो हाँ हिरण सोने के मृग के पीछे इच्छा उनकी हुई कि मेरे को चाहिए, वो चाहिए। अब ऐसा अब पति क्या करेगा, वो तो पत्नी जो बोलेगी तो मानना तो पड़ेगा ना। पूरे वनवास तेरह साल छह महीना उन्होंने बिता दिया खुशी खुशी से, लेकिन लास्ट जो छह सात महीना थे ना, उसमें फिर सारे रामायण हो गया। रावण की प्रवेशता, फिर क्या किया सब आप लोगों को पता है।
तो ये सारे कई एग्ज़ाम्पल है, शास्त्रों में भी, इतिहास में भी है। इतिहास में देखा गया कि जिस राज्य में कोई एक देशद्रोही बन जाता है या कोई एक षड्यंत्रकारी निकल आता है तो वो प, राज परिवार में हो, राज या कहीं भी, तो उस देश का पतन हुआ है। ऐसे एग्ज़ाम्पल कई है, एक दो एग्ज़ाम्पल मैं देता हूँ। जैसे सोमनाथ मंदिर, उसका वो एक मुसलमानों ने चोरी किया, तो कैसे किया? क्योंकि उनको आने का प्रवेश कैसे चांस मिला, उसका एक कारण है कि वो मंदिर में जो पुजारी है, पंडित है, उसकी गलती की वजह से उसने अपना रिवेंज लेने के लिए कुछ अपमान किया गया था उसको, तो इसलिए उसने चोरी रास्ता दिखा दिया और वो मुसलमानों ने आए तो फिर चोरी कर लिए, एक गलती के कारण। और महाराणा प्रताप, उसकी उसका छोटा भाई जो है शक्ति सिंह, उसने एक उसने महसूस किया अभी लास्ट में, तो एक गलती के कारण महाराणा प्रताप को हल्दी घाटी युद्ध का सामना करना पड़ा और युद्ध में हार भी हुई। लेकिन उस हार के बीच में युद्ध के दौरान शक्ति सिंह को महसूस हुआ कि ये मेरे से मिस्टेक हुई है, तो उसने क्या किया, फिर उसको बचाया, भाई को बचाया। फिर लास्ट में वो फिर अपना राजधानी फिर वापस लिए। तो कई बार मिस्टेक भी होती है और गलती महसूस अगर करते हैं तो सुधार भी होती है, अगर नहीं किया तो सुधार नहीं होती है। और वर्तमान समय, वर्तमान समय तो लोग बहुत गलतियाँ कर रहे हैं, नहीं सारे जो व्यक्तिगत गलतियाँ हो, वो सारी गलतियाँ सब अभी कर रहे हैं। अब महसूस हम कब नहीं करते हैं, गलतियों का महसूस कब नहीं करते हैं, थोड़ा एक दो एग्जाम्पल है। जैसे हमने कुछ गलती किया, नौकरी कर रहे हैं, गलती हो गई, तो बॉस को अगर सॉरी नहीं बोलते हैं, महसूस नहीं, ये जैसे कि महसूस नहीं किया। कई बार ऐसा होता है कि हमने महसूस तो किया लेकिन हिम्मत नहीं आ रही है सॉरी बोलने की, क्योंकि बॉस इतना स्ट्रिक्ट है, इंचार्ज इतना स्ट्रिक्ट है कि सामने सॉरी बोलने के लिए हिम्मत नहीं होती है। तो इसमें फिर क्या होता है, हम भारी हो जाते हैं, भारीपन आता है और उसको छुपाने के लिए फिर गलती करते रहते हैं, झूठ बोलते हैं। अब सेवा में जाओ तो सेवा में भी कई बार गलती हो जाती है, लेकिन दीदी को नहीं बताते, फिर महसूस नहीं करते। अंदर कभी महसूस किया लेकिन सुधारा नहीं, तो दीदी को अगर बताते हैं तो सुधार हो सकता है। पुरुषार्थ में, पुरुषार्थ में क्या गलती होती है?
पुरुषार्थ में भी गलतियाँ होती है, छोटी छोटी गलतियाँ। पुरुषार्थ में कोई मेजर गलती नहीं है, लेकिन सूक्ष्म गलतियाँ। और सूक्ष्म गलती से तो फिर मूड ऑफ अगर हो गया तो बाकी सारे चीजों के ऊपर प्रभाव पड़ जाता है, तो उसको भी हमको महसूस करके सुधारना है। सेवा में भी गलती, पुरुषार्थ में भी गलती, ज्ञान में, ज्ञान सुनाने भी गलती कर लेते हैं, कई बार महसूस करते हैं, कई बार नहीं करते हैं। बाबा जो बोलते हैं ज्ञान का अगर, अगर हूबहू वही चीज बोलते हैं तो वो सही है, यथार्थ है। अगर उसमें अपना मनमत मिला देते हैं, थोड़ा मिक्स कर देते हैं तो, तो ये भी एक गलती है। तो गलती को सुधारना है। अभी बाबा के कुछ महावाक्य हमने लिए, चार पांच पॉइंट है, मैं आपको सुनाता हूँ। 9 दिसंबर 75 की मुरली है। एक बार बाबा ने कहा कि जैसे कोई अपनी गलती को महसूस भी करते हैं, लेकिन उनको उसको कभी फैलाएंगे नहीं, बल्कि उसे समाएंगे। तो गलती कई बार ऐसे होता है कि हम अगर दूसरों ने कर किया है तो उसको हम फैला देते हैं, क्योंकि वो मेरी गलती नहीं है। लेकिन हम संगठन में है, हम हर कोई चीज को, चाहे विशेषता को या चाहे अवगुणों को, हम अपना समझ करके रखेंगे तो उसको समाएंगे। तो इसमें क्या होता है ना, तो डिसर्विस हो जाती है अगर नहीं समाते हैं। तो दूसरों ने गलती किया है तो वो गलती को अगर हम समा लिया तो हमने महसूस किया तो उसमें ये फायदा होगा, तो ये तो विशेषता मेरी बड़ी है, मेरा जो वो गुण जो है वो मेरा हो गया। लेकिन साथ साथ ये सर्विस हुई है कि जो हम जिस संगठन में है, Brahma Kumaris में, ज्ञान मार्ग में है, हम यहाँ इसका एक, एक अविच्छेद्य अंग है, तो हमारा उतना ही रोल है इसको कायम रखने में। तो वो गलती को वो महसूस करके दूसरों के अवगुणों को या गलती को अपना समझ करके समा जाए, इधर उधर हम न फैलाए। दूसरा है, एक 2000 की मुरली है, तो बाबा ने बोला समझ से महसूसता होती है, हाँ ये रॉन्ग है, ये राइट है, कई बार हमको महसूस होती है ये ठीक है ये नहीं है। लेकिन एक है विवेक से महसूस करना और एक होता है दिल से महसूस करना, दिल से और दिमाग से। तो बाबा बोलते अगर दिल से कोई भी बात को महसूस कर लिया तो दुनिया बदल जाए, लेकिन स्वयं नहीं बदलेगा। और संस्कार पुराने तिरसठ जन्म होने के कारण नेचुरल हो गए, जिसको दूसरे शब्द में कहते हो यह गलती नहीं है, यह मेरी नेचर है। इसको अलग रीति से हम समझ रहे, वो नेगेटिव है।
ये गलती नहीं है। हम मैंने नहीं कमेंट्री में जैसे बोला है ना बाबा, हम सभी का ये अनुभव है कि बाबा के सामने हम बोलते हैं कि बाबा मैंने इसीलिए ऐसे किया, मेरी कोई गलती नहीं है, लेकिन इसलिए ऐसे किया। वो सामने वाले ऐसे बोला है ना, इसलिए मेरे को बोलना पड़ा। सामने वाले ऐसे किया है ना, इसलिए थोड़ा आंख दिखाना पड़ा। और एक मुरली लिया है 2009 की मुरली। रावण को दुश्मन कहा जाता है और दुश्मन का खजाना क्या है? सारे नेगेटिव, सारे नेगेटिव, जो भी गलती कहो, अवगुण कहो, दुख कहो, जो भी है। तो बाबा बोलते दुश्मन का खजाना अपना बनाना, यह तो आश्चर्य की बात है। आपको भी आश्चर्य लग रहा है ना कि क्या कहते हैं, गलती से कह देते हो तो बाबा कहते हैं कह देते हैं, फिर अंदर में दिल खाती भी है, महसूस भी करते हैं, बाप से बातें भी करते हैं, माफी भी लेते हैं, बाबा कल से नहीं करूंगी या नहीं करूंगा, फिर भी कर देते हैं। अभी बाप दादा क्या करे, देखता रहे बाप दादा। अभी इस शब्द की बाबा ने बोला, उसका विधि बताया, ये जो शब्द है उसको होली करो, अर्थात होली जलाओ। ये होली की मुरली थी, जो बीती उसको जला दो, होली करना नहीं चाहिए, लेकिन कर लिया। लेकिन चलो कर लिया तो अब कर लिया, कर्म का फल तो मिलेगा ना। तो चतुराई नहीं करना। बाप को भी अपन बहुत रिझाते हैं। हम बोलते हैं ना कई बार, बाबा आप तो क्षमा का सागर हो, रहमदिल हो, अब बाबा को अपना सम्मान दिलाते हैं <laughs> आप कितना अच्छे हो, अब मेरे से अगर हो गई तो थोड़ा सा करो ना। अब कई बार बोलते हैं बाबा गलती तो हो गई है, जो पनिशमेंट देना है दे दो, मंजूर है। अब अगर पनिशमेंट कभी ऐसा थोड़ा हुआ, अब बाबा तो पनिशमेंट नहीं देते हैं, लेकिन अपने को कभी ऐसे हुआ तो क्या बोलते हैं, क्या बाबा आप भी ऐसे, ए, गलती इतनी सी किया जैसे, और आपने तो जैसे इतनी बड़ी पनिशमेंट दे दिया, जैसे कि मच्छर मारा और फांसी की सजा सुना दी, ऐसे आपने दे दिया। तो बाबा कहते हैं, बाबा को भी बच्चे बोलते हैं बाबा आप तो रहमदिल हो ना, आप तो क्षमा के सागर हो ना, बाप को भी याद बढ़ाते हैं, तो आप कौन हो? आपने कहा ना मेरे को सुना के खत्म कर दो, लेकिन महसूस से सुना के खत्म करो। अब बाबा ने बोला सुना के, अब सुनाने के बाद भी वो हम खत्म नहीं कर रहे, फिर भी वो कैरी ओवर होता जा रहा है। एक अक्षर पक्का करते हो, सुना देते हो, ये अच्छा किया, बाबा को सुना देते, लेकिन सुनाने के बाद हल्का नहीं होते हैं। हो सकता है उस समय हल्का हो जाते हैं, लेकिन फिर उसको कैरी ओवर करते हैं। एक अक्षर पक्का किया, लेकिन पहले दृढ़ संकल्प से स्व को परिवर्तन करके सुनाओ। 2005 की एक मुरली लिए, अगर कोई गलती से आपके पास बुरा संकल्प आ जाए तो क्या करेंगे? इस, इसके ऊपर बाबा ने बोला कि अगर कोई बुरा संकल्प दे दिया, बुरा कोई गिफ्ट दे दिया, वो खराब चीज है, सड़ा हुआ चीज है, तो हम थोड़ी रखेंगे, वापस दे देंगे, उसी को दे देंगे या फिर फेंक देंगे, या लेकिन अपने पास नहीं रखेंगे। तो बाबा ने कहा कि अगर, लेकिन हम रखते क्यों? क्योंकि तिरसठ जन्म का संस्कार हो गया, वो बुराई को पाल के रखने का संस्कार आ गया है, तो इसीलिए उसको रखना नहीं है, उसको दे देना है। अगर उसको नहीं दे पाए तो ऊपर वाले को दे दें, ताकि उसका भी कल्याण हो, हमारा भी कल्याण हो जाए। तो ऊपर वाले को दे देने से। तो बाबा ने बोला कि एक एग्जाम्पल दिया है, साकार बाबा के टाइम में एक बार ऐसा हुआ था, एक गाय थी, वो गाय को खरीद करके लेके आए थे, तो नया नया, तो गाय दूध के लिए, तो फिर गाय उसको दो चार दिन रखने के बाद एक बार गाय शाम को आई नहीं है, तो कहाँ गई कहाँ गई ढूँढने लगे, यहाँ माउंट में भी नहीं मिला। तो फिर पता लगा कि वो वहाँ जा कर के पूछे, उस सिरोही से वो गाय को खरीद करके लेके आए थे, तो गाय वहाँ चली गई। तब वही के पशु के अंदर ये है कि वो वहाँ वापस वहाँ पहुँच गई जहाँ से आई थी। तो ये बाबा ने ये एग्जाम्पल दिया कि हमने तिरसठ जन्म में जिसको पाल के रखा है वो वापस इसलिए आ जाती है। तो पशु जिसे पालते हैं उसको अगर दूर भी छोड़कर आते हैं तो वो फिर वापस आ जाता है। गलती से कोई कमजोरी आ जाए तो क्या करेंगे? कमजोरी लाने देंगे? आपने वायदा तो किया ना, बुराई दे दिया है ना, बुराई बाप को दे दी ना। अच्छा कोई चीज दे देते हैं, फिर अगर गलती से आपके पास आ जाती है तो आप क्या करेंगे? अपने पास रखेंगे या वापस करेंगे? अगर आपके पास थोड़ी क्रोध की रेखा, लोभ की, मोह की, अभिमान की गलती सी गलती से भी आग आ जाए, क्योंकि बहुत समय रखा है ना, तो उसे वापस कर देना। बाबा आप अपनी चीज आप संभालो, मेरी नहीं है। तो बाबा बोलते हैं बाप सागर है, बाबा सब संभाल लेंगे और सागर में सब समा जाएगा। 2002 की एक मुरली, ब्रह्मा बाप को प्रत्यक्ष में देखा कि बार बार कैसी भी बार बार गलती करने वाली आत्मा रही, लेकिन बाप दादा ने सर्व बच्चों प्रति याद प्यार देते सर्व बच्चों को मीठे मीठे कहा। दो चार कड़वे और बाकी सब मीठे, ऐसे बाबा ने कभी बोला नहीं। तो बा, बाबा के अंदर वो मन, वो सबको क्षमा करके उन्होंने सभी को अपना बनाया। फिर भी ऐसी आत्माओं के प्रति सदा रहमदिल बने, क्षमा के सागर बने। तो कितना भी गलती करके आए तो भी बाबा ने स्वीकार किया है। तो ये कुछ बाबा की बातें थी। तो अभी हम कुछ विधि देखेंगे। कुछ विधियाँ इसमें भी आ गया, हमने चर्चा में आ गया है, तो उसको सार रूप में हम कुछ विधियाँ लेंगे। जैसे मान लीजिए अभी एक परसों एक बहन थी, हॉस्पिटल से बीमार है, लेकिन किसी को थोड़ा डांट दिया, छोटा एक भाई को डांट दिया। तो मेरे सामने बैठी थी, बोली कि आज वो पांडवन नहीं आती है, लेकिन उसने बोला कि आज पांडवन जाऊँगी। मैंने कहा किस लिए, आप तो तबीयत ठीक नहीं है ना, आज है ना। भाई को थोड़ा मैंने डांट दिया, सॉरी लेटर लिखने के लिए जाऊँगी। तो खास सॉरी लेटर लिखने के लिए बाबा कमरे में वो आई आधा घंटा के लिए। तो ये भी एक महसूस किया है ना, रियलाइज किया कि गलती की है, तो इसीलिए उसने क्या किया, आई थी। बाबा <laughs> ये बहुत अच्छी बात है कि उसके लिए भी हिम्मत चाहिए। वो सॉरी सॉरी जो है बाबा को बोला, अच्छी बात है, महसूस किया, सुधार होगा ताकि आगे के लिए और किसी को ना डांटे। लेकिन उस भाई को अगर हम सॉरी फील करते हैं उस भाई के सामने, तो वो हिम्मत की बात है। वो हिम्मत बहुत कम में भी होती है। तो हाँ, तो ये ना हो कि वो गलती करते रहे और सॉरी बोलते रहे। हाँ, इसलिए बोलते हैं कई बार इस अपने पोजीशन को बचाते बचाने के लिए उसके ऊपर पर्दा डाल देते हैं। उसको फिर इस मन में महसूस किया, परिवर्तन करने की कोशिश की, लेकिन सामने फिर प्रेजेंट नहीं किया, पर्दा डाल दिए, क्योंकि अपना ईगो हर्ट होगा, कोई हमको हमेशा के लिए उनके बुद्धि में बैठ जाएगा कि हाँ, ये तो ऐसा ही है। तो उससे बचने के लिए वो अब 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 एक जैसे हमारे निकलेश भाई को चित्र बनाना अच्छा आता है, ठीक है, अब इनको बोलो लक्ष्मी नारायण का चित्र बना, वो बहुत अच्छा बना लेंगे। लेकिन अब किसी को बोलो उसको चित्र बनाना नहीं आता है, उसको बोलो कि लक्ष्मी नारायण का चित्र बना के दो, तो वो क्या बनाएगा, अच्छा बनाएगा नहीं, तो वो उसकी गलती है। हाँ। हम्म। तो कई बार ऐसे होता है गलती नहीं है, लेकिन उसको लोग गलती समझ लेते हैं। अभी जैसे ये एग्जाम्पल दिया, तो दूसरे उसको उसकी कैपेसिटी नहीं है करने की, उसको आता नहीं है। जो काम जिसको आता नहीं है उसको देंगे और फिर ऊपर से डांटेंगे, नहीं आता है तुमको। अब ये हो सकता है ये जो देने वाला उसको समझना चाहिए, जब उसको आता नहीं है तो क्यों दिया।
अब इसमें उसकी जैसे इसमें फ्रीक्वेंसी की बात आती है, अब उनकी चित्रकार की फ्रीक्वेंसी है नब्बे, नाइन्टी नाइन परसेंट है, नाइन्टी परसेंट है, इसलिए वो अच्छा बना लेते हैं। अब जिसको नहीं आता है उसके तीस परसेंट में, हाँ ये हो सकता है कि उसको शुभ भावना दे करके उसकी फ्रीक्वेंसी को थोड़ा बढ़ा देंगे, तीस से चालीस, पचास, साठ हो सकता है, सत्तर परसेंट हो जाएगा फ्रीक्वेंसी, तो फिर वो भी लक्ष्मी नारायण जैसे चित्र बना देंगे। या फिर जो काम कराना है उसको सिखाएँगे तो वो काम भी वो ढंग से कर लेंगे। अब गलती अगर हुई है तो उनको इस प्रकार से शिक्षा दे करके, ये मम्मा की विशेषता, मम्मा की विशेषता ये थी कि वो कभी डांटते नहीं थे। अगर किसी से गलती हुई है, उनका महसूस कराने की तरीका जो है वो यूनिक है, निराली थी। ऐसे प्रेजेंट करते थे कि वो पानी पानी हो जाते थे सामने वाले, और शर्मिंदा होकर के वो अपनी गलतियों को स्वीकार करके कई बार बोल भी देते थे, मम्मा ये गलती मेरे से हुई थी, सॉरी। ऐसे अब इतना भी स्ट्रिक्ट ना बने कि सामने वाला सच बोलने की हिम्मत ना रखे, एक्सेप्ट ही ना करे। अब अगर स्ट्रिक्ट बनेंगे या डांटेंगे तो वो भी छुपाएगा, बोलेगा कि ये तो डांटते अभी सुना करके और दो डांट क्यों खाओ, तो उसको छुपाने के लिए फिर से झूठ बोले। तो इसलिए बाबा की भी विशेषता है, साकार बाबा वो बोलते हैं कि अगर कोई गलती की है, कई बार डर के मारे बाबा को बताते नहीं थे, लेकिन अगर वो बाबा को पता चला कहीं इधर उधर से तो बाबा उसको नहीं बताते थे, लेकिन जनरल में मुरली में बाबा इशारा देते थे, टोंट नहीं मारते थे, इशारा देते थे मुरली में। अभी कई बार ऐसा होता है कि मुरली क्लास में भी टोंट मार देते हैं, सामने वो आत्मा बैठी होगी, इधर देख करके बोल देते हैं। अब वो जो बेचारी गलती की होगी जो आत्मा भाई या बहन, वो फिर वही पॉइंट को अपने ऊपर लेते हैं। बाबा इतना सारा बोल रहे हैं लेकिन वो पॉइंट को ही वो अपने ऊपर ले लेते हैं, तो वो भी नहीं होना चाहिए। बाबा की विशेषता थी, वो सुधारने के लिए इशारा देते हैं। इसीलिए बाबा बोलते हैं, विधि में हमने लिया है कि मुरली को अटेंशन से सुनना या पढ़ना, मुरली मिस ना करना। मुरली मिस ना करना ये गलती है, सॉरी मुरली मिस करना ये गलती है, और मुरली इसका विधि है कि मुरली मिस ना करना, और खाली मिस ना करना नहीं है बल्कि अटेंशन से सुनना है, ध्यान देना है। तो उसमें बाबा सारा इशारा देते हैं कि ये गलती है, इसको सुधारना कैसे है, सारे विधि तरीका या पुरुषार्थ करने या जो भी है वो बाबा उसमें बताते हैं। तो सबसे पहले विधि में हम ये लेंगे कि पुरुषार्थ करने के लिए महसूस करने के लिए हमको चेक करना है और फिर पुरुषार्थ करके उसको चेंज करना है। ये पहली है। हम मेडिकल लाइन में है तो जैसे मेरे से एक, मैं अपना एग्जांपल देता हूँ, हम ब्लड लेते हैं, टेस्ट करते हैं, तो एक वीआईपी पेशेंट आया था, उनका ब्लड मैंने लिया तो लिया, लेकिन उसको दो प्रिक लगा दिए, ब्लड आया नहीं है तो दो प्रिक लगा दिया और उसने मेरे को थोड़ा गाली भी दी, लेकिन तो मैंने उस समय एक्सेप्ट किया एक सेकंड में, पता नहीं कैसे हो गया, तो एक्सेप्ट किया, गलती तो मेरे से हुई, गाली के हकदार तो हो, तो कोई हक नहीं है कि मैंने आर्गुमेंट करने की, तो एक्सेप्ट किया और बुद्धि में ये रखा कि ये गलती को मैं कैसे सुधारूं, प्लस उसको भी संतुष्ट करूं। तो एक दो महीने के बाद वो आत्मा फिर से आई थी ब्लड टेस्ट कराना, तो उस दिन मैंने बड़े दिल से प्यार से उनको ट्रीट किया, ब्लड लिया और उस दिन उन्होंने अच्छा सर्टिफिकेट दिया। तो उस दिन के बाद आज तक भी वो भाई से मतलब वो ओम शांति बोलते हैं, अच्छा संबंध बन गया। तो हम अगर रियलाइज करते हैं, महसूस करते हैं, तो महसूस करके चेंज कर लेते हैं तो हमारा संबंध भी अच्छा बन जाता है। मेडिकल लाइन में बाहर डॉक्टर जो है हॉस्पिटल में काम करते, कई गलतियां ऐसे डॉक्टर से होते हैं, तो वो गलती से क्या पेशेंट भी मर जाता है। तो जो अच्छे डॉक्टर होते हैं ना, वो कई बार सॉरी फील करते हैं, लेकिन कई ज्यादातर डॉक्टर वो सॉरी फील नहीं करते, अपने पोजीशन को बचाने के लिए झूठ मूठ का रिपोर्ट बना देते हैं, वो इसलिए मरा, इसलिए मरा, रिपोर्ट बना देते हैं। तो वो अपनी गलती को महसूस नहीं करते हैं, तो फिर उन्हीं का ही संस्कार बन जाता है। अब पर्सनल लेवल में भी कई ऐसे गलतियां हम हमसे हो जाती है तो फिर उसको सुधार नहीं कर पाते हैं। तो सुधार करने की कुछ विधि हमने लिया है। सबसे पहले चेक एंड चेंज करना, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, बाबा के कमरे में जाना है, मन से जाइए या स्थूल रूप में, और दिल पर हाथ रख के बाबा से रोरियान करना है। दिल से बोलना है, मुख से नहीं, दिल से बोलना, बाबा ये गलती मेरे से हुई, स्वीकार करना। दूसरी बात है स्वीकार करना, एक्सेप्ट करना कि ये गलती हुई है। अगर हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो कोई पॉसिबिलिटी दिखाई नहीं देगा कि सुधारने का। तीसरा है, दो बातें हम नोट करेंगे। अगर हम महसूस किया गलती को तो उसमें फायदा क्या है। अभी जैसे उन्होंने बताया कि अगर हम महसूस किया, उसको सॉरी बोला, तो वो तो गलत मतलब इंटरप्रेट कर रहे हैं, बोलते हैं कि ये आदमी ऐसा है।
है ना, हमेशा गलती करता रहता है, सॉरी बोलता रहता है, है ना, वो उसकी कमी है, वो नेगेटिव। लेकिन हम हम अपने को तो सुधारना है ना। तो प्लस पॉइंट जो है वो हमको नोट करना है महसूस करने के बाद। अब नेगेटिव पॉइंट भी, भी जो है, अगर मैं महसूस नहीं किया गलती को, तो उसका जो नुकसान क्या है वो भी नोट करना है। सबसे ज्यादा क्या निकलेगा, क्या फायदा ही निकलेगा ना, फायदा ही निकलेगा। तो इसलिए ये दोनों को अगर नोट करेंगे तो उसमें हम परिवर्तन अपने आप को कर सकते हैं। उसके बाद हम रोज पोता मेल लिखेंगे। बाबा को अगर पोता मेल देंगे रोज का रोज, तो 24 घंटे के बीच में ये रिन्यू हो जाता है। तो रिन्यू होने के कारण हमको 24 घंटे के अंदर कोई गलती हमसे नहीं होगी, अटेंशन रहेगा। और दूसरा चीज है, ये सूक्ष्म रूप में हो गया। कई बार ऐसा होता है कि बाबा को पोता मेल दे दिया ना, कौन सा बाबा देखता है, पढ़ता है या सुनता है, पोता मेल लिख दिया या मन से बोल दिया। लेकिन स्थूल रूप में क्या आधार लेना है, क्या आधार लेंगे, लौकिक में हो या अलौकिक में हो, एक आधार लेंगे कि जो हमारे मुरब्बी बच्चे हैं, मुरब्बी है चाहे लौकिक में या फिर अलौकिक में है, जो निमित्त है, टीचर हो या जो भी जिसको आप मानते हैं, रोल मॉडल मानते हैं, तो उसको आप सब बताना है, आज ये मेरे से मिस्टेक हुई। तो ये एक ब्रेक पावर का काम करेगा। तो दूसरे दिन हमको बताना है करके ये बुद्धि में जब आएगी ये बात, तो हमसे गलती नहीं होगी, ये महसूस तक की सकती है। पांचवी बात है कि हम महसूस करने के लिए एक चीज कंपलसरी चाहिए, अंतर्मुखी होना। अगर साइलेंस में चले जाना, अगर बाहरमुखी होते हैं ना तो हम महसूस नहीं कर सकते। इसके लिए आधार लिया है हमने, बोलने की अब, कम बोलने की अभ्यास करना है। ये कम बोलने की अभ्यास अगर करते हैं तो वो रियलाइज करते हैं, अंदर महसूस करते हैं। और नहीं तो कई बार ऐसा होता है कि हम ज्यादा बोलते हैं, हम मैं गलत नहीं हूँ सिद्ध करने के लिए ज्यादा बोलते रहते हैं, तो एनर्जी उसी में ही खलास हो जाती है, तो हम फिर महसूस नहीं कर पाते। इसलिए बोलने, कम बोलने की अभ्यास करने से और अंतर्मुखी होकर के योग में बैठ करके जब साइलेंस में, लौकिक की दुनिया में भी ऐसे लोग करते हैं कि कवर जैसे आपस में लड़ाई झगड़ा करते हैं या कुछ ऐसे हाइपर माहौल बन जाता है, तो उस समय वो इंट्रोवर्ट हो जाते हैं, अंतर्मुखी। घर के अंदर वो जगह छोड़ देते हैं, जो माहौल गर्म माहौल है वो जगह छोड़ करके दूसरी जगह चले जाते हैं, थोड़ा सा साइलेंस में बैठ जाते हैं, तो उसमें गलती महसूस होती है अंदर से, तो उसको चेंज कर। जी।
योग योग bhatti में इसका, संगठन में इसका पूरा पूरा लाभ उठाना है। बाबा ने बोला है कि अगर योग नहीं भी लग रहा है ना, तो भी योग bhatti में बैठने से, जहाँ पचास सौ लोग बैठे हैं वहाँ बैठने से वो वातावरण इतना पावरफुल है कि वो शक्ति अपने आप आ जाती है। तो इसलिए इसका भी लाभ उठाना चाहिए। कई बार संगठन में हम रहते हैं तो अगर कोई गलती हम हमसे हुई है, अगर कोई भाई बहन हमको बता दिया, पॉइंट आउट किया, तो हमको बुरा मानना नहीं चाहिए। 99% यही होता है कि बुरा मान लेते हैं, ईगो हर्ट होता है। अगर हम वहाँ महसूस करेंगे कैसे भी, अगर कोई सामने से बोल दिया या फिर कोई बोला नहीं है, डर के मारे नहीं बोला है, लेकिन चर्चा में आया है, वो हमारे कान में पहुँच गया, तो हमको सुधारना चाहिए। कभी भी हमको बुरा नहीं मानना चाहिए। अगर बुरा लगा तो आप समझो कि सुधार नहीं होगी। योग में बैठ करके गलतियों का स्मरण करना, रिकॉल करना। अगर हम पाँच साल पहले ये गलती की थी, एक साल पहले ये गलती की थी, कल ही ये गलती की थी, तो वो अभी आज ही इसी समय ही हमको वो सारी गलतियों का इमर्ज करना, रील जैसे ऐसे सामने इमर्ज करके देखना है, अच्छा इतनी सारी गलती मेरे से हुई है, ये गलती हुई है, ये गलती हुई है, तो ये रिकॉल करने से शर्म आएगा। तो फिर हम एक स्टेप है ये कि कोशिश करेंगे हम, कोशिश करने के बाद फिर अलग आगे का पुरुषार्थ है, कितना पुरुषार्थ करते हैं उसी हिसाब से डिपेंड करता है कि सुधार हो या ना हो। लास्ट में अगर हम निरहंकारी बनते हैं तो हम अपनी गलती को महसूस करते हैं। निरहंकारी बनने से मैं हम्बल अगर बनते, नम्र बनते हैं, तो वो महसूसता की शक्ति हमारे अंदर आएगी, हम महसूस करेंगे। अहंकारी व्यक्ति कभी महसूस नहीं कर सकता है, उसका ईगो हर्ट होता है, वो कभी महसूस नहीं करेगा कि मैंने ये गलती की है। वो हमेशा छुपाएगा या अपना अकड़ दिखाएगा, सुधार नहीं होगी। तो ये कुछ विधियाँ, हाँ, ये हमने हमने हॉस्पिटल में भी कईयों को बोल के रखा है, कई बार बोल के रखा है। और एक छोटा चिटकी भी मैंने रखा है, आज तक भी है। ये पंद्रह बीस साल पहले मैंने लिखा था, वो अभी भी है कि एक एक आत्मा की विशेष एक गुण मैंने उठाया, हर एक से एक गुण उठाया और वो विशेषता को हमने नोट करके रखा है। आज भी हमको याद है, इस भाई को देखते ही वही याद आता है, तो वो हमने नोट करके रखा है। तो वो गुण भी उठाएँगे और उन कईयों को बोलते हैं, और वो बोलते हैं, जैसे मान लीजिए कोई हमारी महिमा करते हैं ना, उनको बोल के कोई फायदा नहीं है, क्योंकि वो तो आपकी महिमा ही करेंगे, गलती उनको दिखाई नहीं देगी। प्यार है, संबंध अच्छा रहे, और संबंध कौन चाहेगा कि संबंध बिगड़े। अगर एक बार वो बोल दिया और आपको बुरा लगा, देखना संबंध बिगड़ जाता है। तो इसीलिए जो आपके आपको ऐसा लग रहा है ये मेरा दुश्मन है ना, उसी को ही बोलना कि अगर मेरे से कोई गलती होती है तो मेरे को बताना, मैं सुधार दूंगी। आप अकेले में। मैंने डॉक्टर सचिन से भी ये सुना, दे, एक ये पॉइंट को उठाया। जैसे किसी को ये देखा, जैसे हम क्लास कराते हैं, कई गलतियां होती है, ग्रामेटिकल मिस्टेक है, कई पॉइंट तो गलत नहीं, लेकिन कई छोट ऐसे बोलने में प्रोनाउंसिएशन, तो उसमें क्या होता है ना, कई बार ऐसे अभ्यास कर रहा था तो उन्होंने वहीं पर वहीं क्लास में ही टोंट मार देते थे। ऐसे बोलते हैं ये ठीक नहीं है, ये नहीं है, पहले अभ्यास करके आओ, रट्टा लगा के आओ, ये करो वो, क्लास में ही तो थोड़ा सा लगता है, ईगो हर्ट तो होता है। <laughs> तो डॉक्टर सचिन को देखा, उन्होंने भी, उन्होंने क्या किया, क्लास में नहीं बताया, सब चले गए, एक आपसे एक बात करनी है। <laughs> हाँ, अब क्या करनी है, है ना, ये ऐसा था ऐसा था। मम्मा की विशेषता ये थी, चंद्रमणि दादी की विशेषता ये थी, उन्होंने कई आत्माओं को, कई बहनों को वो खड़ा करके माने युद्ध के मैदान में उतारा है। ये अलग तरीके से इन निराली है, ये मतलब सुधारने का वो जो तरीका, शिक्षा देने का ये जो तरीका, ये निराली है। तो हम सुधार सकते हैं, इसलिए हमको हमेशा निरंकारी बन करके, हम्बल बन करके वो लेने का जो है तरीका आनी चाहिए, कभी बुरा नहीं माननी चाहिए। तो ये कुछ पॉइंट्स थी जो आपके सामने हमने आज चर्चा में <laughs> गलती कई बार गलती हम नहीं बता पाते हैं, वो दिखाई नहीं देता है, और अभी तो विशेष करके दिखाई नहीं देगा, क्योंकि क्योंकि अब भी अगर मैं गलती बता दूं तो ये ये मेरी गलती होगी, ये गलती मेरी होगी, और ये पता नहीं हजारों लोग सुन रहे, वो बोलेंगे देखो स्टेज पर बैठा है और गलती बता रहे, तो ये तो मेरी गलती हो गई ना। <laughs> तो आप आप लोगों को बताइए, बताइए हरि भाई। हाँ काका क्या बोल रहे हैं? हाँ, सबकी विशेषता है, सबके अंदर ये विशेषता है गलती को महसूस करके सुधारने की, अपने को भी सुधारना है और दूसरों को भी सुधारना है, तो माहौल बनेंगे।
तो हाँ। तो अगर हाँ, तो ये एक पॉइंट है कि अगर हम बाबा की याद में रहेंगे तो हमारे से कोई गलती होने का चांस नहीं है। इसका एक एग्जाम्पल है मम्मा के टाइम में कि किसी ने रोटी बना रहे थे और रोटी जल गई, तो रोटी जल गई है तो बाबा को बताया, बाबा ये रोटी जला दी। तो उसको पूछा भाई रोटी कैसे जली? बोले मैं बाबा बाबा की याद में थी ना, इसलिए रोटी जल गई। तो बाबा ने ये पॉइंट उस समय बोला है। ये तो ना समझ की बात है। हाँ, तो इसका मतलब हम ये कोशिश भी नहीं छोड़ दे। अब कई लोग बोलते हैं, हाँ, भगवान को तो मानते हैं, अंधेरे में डंडा घुमाते हैं, भगवान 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 कहते हैं, लेकिन भगवान जो कहते हैं वो नहीं मानते हैं। तो उनका मान उनका अगर कहना मानेंगे, उनके श्रीमत पर चलेंगे तो सुधार होगी। और अरविंद भाई, हरी भाई, ये ये इसमें दो बातें आती है। जैसे ये अगर हम इसको शुभावना के तौर शुभावना के तौर पर लेते हैं और रियली हम चाहते हैं संबंध भी बनी रहे और उनको सुधार भी हो, तो हम उसको माने वो सुधार भी उस, उसकी भी सुधार होगी और उसको बुरा भी नहीं लगेगा। और अगर टॉन्ट के हिसाब से होगा तो कई बार उसको बुरा लगता है, फिर संबंध बिगड़ जाता है। इसका भी एक प्रयोग हमने किया था। एक कोई थोड़ा लगाव झुकाव में आए थे एक आत्मा, तो वो फिर हमने डायमंड हॉल में बाबा के सामने वो आत्मा बैठी थी और उनके पीछे मैं बैठा था। तो हम बाबा से वाणी सुन रहे थे, बीच बीच में हमारी नजर भी उधर जाती थी क्योंकि सामने बैठ के वो खुसुर पुसुर कर रहे हैं। अब चर्चा में थोड़ा बहुत आया तो वो दूसरे दिन जो है वो ब्लड टेस्ट करने हमारे पास आई थी वो आत्मा। तो उनको हमने शब्दों से बताया, एक बात बताऊं, अब बुरा नहीं मानना है तो बुरी बात है, अगर बुरा नहीं मानोगे तो मैं बता सकता हूँ। तो क्योंकि मैं आपको बताऊं और दुनिया में लोग बोल रहे हैं ऐसा, तो आप अगर इसको सुधार दोगे तो अच्छा है। तो ऐसी ऐसी बातें मैंने देखा और मैंने एक झूठ उसमें मिक्स किया, मैंने देखा है और कोई ने देखा या नहीं देखा पता नहीं है, और चर्चा किया नहीं किया ये भी पता नहीं है, लेकिन मैंने ये प्रेजेंट किया कि आप ऐसे डायमंड हॉल में बाप दादा के सामने बैठे थे, आपके पीछे हम बैठे थे और आप ऐसे ऐसे बातें कर रहे थे, तो कई ने थोड़ा बताया, तो इसलिए आपको बताया, बाकी ऐसी कोई बात नहीं है। तो उसने एकदम एक्सेप्ट किया, बात सही है भैया, आप बिल्कुल मैं ध्यान दूंगी, ऐसे उन्होंने एक्सेप्ट किया था। तो इसलिए सुधार भी कर सकते हैं इस आधार पर, प्यार से, रिस्पेक्ट के साथ।
और सुखदेव भाई? हाँ, बहनें भी आते हैं ब्लड टेस्ट करने, हम सीधा बोलते हैं, वो फिर महसूस करते हैं, वहाँ पर हम प्यार से नहीं बोलते हैं, थोड़ा ज़्यादा बोल देते हैं, बहन जी ये तो बोलना ठीक नहीं है, लेकिन मोटापा ज़्यादा है, देखो आपका ब्लड भी नहीं आया है ना, तो इसलिए मोटापा थोड़ा कम करो। तो वो वहाँ मजबूरी से एक्सेप्ट कर, थोड़ा दिक्कत होता है, वो नस छुप जाती है ना, तो नस छुप जाती है तो फिर वो हमको हो सकता है दोबारा ब्लड प्रिक करना पड़ता है, नहीं आता है एक बार में, तो ऐसे। तो हेल्थ को ठीक करने के लिए सुशील भाई ने बताया कि इसके ऊपर रह के आप दो बातें बता देते हैं। तो सबसे पहले आत्मा स्वस्थ रहने के लिए शरीर का स्वस्थ रहना जरूरी है, क्योंकि शरीर सिंहासन पे या शरीर मंदिर में आत्मा ही रहेगी। अगर शरीर को कोई तकलीफ है, हल्की से भी कोई सिर दर्द हो, पेट दर्द हो या कोई भी तकलीफ हो, तो आत्मा योग लगा नहीं पाएगी, योग लगेगा ही नहीं है, वही घूमता रहेगा, तो आराम से बैठ नहीं सकते हैं। तो इसलिए हमको बाबा ने कहा है कि शरीर को भूल जाओ, बात सही है, लेकिन बाबा ने ये भी कहा कि शरीर का ध्यान देना है। तो शरीर का ध्यान दोनों रूप से देते हैं। मैं दूसरा रूप जो है वो बताना चाहूंगा हेल्थ के ऊपर। तो आज के दिन बहुत दुनिया में चाहते हुए ना चाहते हुए भी अनगिनत बीमारियां सौगात के रूप में आती है, तो वो बीमारियों को ठीक करने के लिए वो हमको ही अटेंशन देना है। हर साल कम से कम चेकअप कराना है एक बार, जो हेल्थ चेकअप है उसमें चाहे ब्लड टेस्ट हो, चाहे कोई भी चीजें है, एक्सरसाइज की बात आती है, तो वो सारे चीज का साल में एक बार कम से कम चेकअप कराने। और रोज का फिजिकल एक्सरसाइज जो है हम ड्रिल करते हैं, आत्मिक एक्सरसाइज तो करते हैं, लेकिन फिजिकली वो एक्सरसाइज कराना करना चाहिए। तो सिर से पाँव से लेकर के सिर तक किसी भी रूप में कैसे भी करके हिलना चाहिए, शरीर को हिलाना चाहिए। अगर शरीर हिले तो आत्मा शांत रहेगी, अगर शरीर को नहीं हिलाएंगे तो आत्मा हिलती रहेगी, मनोबुद्धि हिलते रहेंगे। तो इसलिए शरीर को थोड़ा हिलाना चाहिए, एक्सरसाइज करना चाहिए। और अग, हमारे अंदर जो भी हम लोगों में लैब में काम करता हूँ, इसलिए ब्लड के ऊपर ज्यादा आता है, तो हमको शुद्ध भोजन के ऊपर ज्यादा अटेंशन देना चाहिए। क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, इसके ऊपर बहुत सारे एग्जाम्पल है, बहुत सारे क्लासेस है, वो आप देखिएगा। कब खाना है, कब सोना है, कब उठना है, कब नहाना है, आ, क्या खाना है, कैसे खाना है, सारे चीज़ का जो है गाइड गाइडेंस मिलती रहती है समय प्रति समय, तो उसका ध्यान रखेंगे तो अपना जो मन दुरुस्त अगर रहे रहेंगे तो उसके बाद हम तंदुरुस्त सॉरी तंदुरुस्त रहेंगे तो मन दुरुस्त भी रहेंगे और मन दुरुस्त रहेंगे तो आत्मा दुरुस्त भी हो जाएगी। तो इसलिए हमको इसका भी अटेंशन देना है। ब्लड डोनेट बिल्कुल करना चाहिए, हंड्रेड परसेंट करना चाहिए। इसमें कई बातें, कई दस बातें बोल रहे हैं कि आ, अच्छा दस बार करें तो फायदा तो है उसमें। पहले तो आपका वो रिसाइकल हो जाता है, कई सारी बीमारी कम हो जाती है, इसलिए ब्लड डोनेट करना चाहिए, कोई डरने की बात नहीं है। कम से कम चार बार कर सकते हैं हर तीन महीने में कोई भी। लेकिन जो देने वाला वो भी देखना चाहिए कि वो कितना मतलब उनके अंदर भी स्टॉक होना चाहिए। हमारे हमारे हाँ हाँ वो ब्लड की स्टॉक अगर नहीं है तो हम देंगे तो लेने का देना पड़ जाएगा। अब शक्तियाँ हमारे अंदर शक्तियाँ है नहीं, हम दान क्या करेंगे, दूसरों को क्या परिवर्तन करेंगे, खुद को भी परिवर्तन नहीं कर सकते। तो इसलिए पहले स्टॉक, पहले खुद खुद को भरना है, फिर दूसरों को दान देना है।
संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो। नैतिकता की सुरसरिता में जन जन मन पावन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो। अपने से अपना अनुशासन जीवन की परिभाषा।
अपने से अपना अनुशासन जीवन की परिभाषा। वर्ण जाति या संप्रदाय से मुक्त धर्म की भाषा। छोटे छोटे संकल्पों से, छोटे छोटे संकल्पों से मानस परिवर्तन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो। मैत्री भाव हमारा सबसे प्रतिदिन बढ़ता जाए। मैत्री भाव हमारा सबसे प्रतिदिन बढ़ता जाए। समता सह अस्तित्व समन्वय नीति सफलता पाए। शुद्ध साध्य के लिए नियोजित, शुद्ध साध्य के लिए नियोजित मात्र शुद्ध साधन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो, संयम में जीवन हो।